गुड इवनिंग सभी को। तो मैं आ गई हूँ आपके लिए आज का मस्त वाला फ्रेश फ्रेश सा लेक्चर लेकर, जो कि हमारा चल रहा है chapter class twelfth chapter number eight, और आज हम उसका लेने वाले हैं लेक्चर नंबर सिक्सटीन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसा कि पता है आपको, हम डिजीज शुरू कर चुके हैं और चैप्टर फ्लो आपको पता ही है कि ये सारी कहानियाँ जो हैं हमें पढ़नी है, और उसी में एक टॉपिक आज हम शुरू करने वाले हैं और वो है कैंसर। तो कैंसर के बारे में पढ़ेंगे कि क्या होता है कैंसर, यानी कि जो इतनी भयंकर टाइप की आप बातें सुनते हैं कैंसर में, वो कहाँ से आई है, क्यों है, इसके बारे में। कैंसर के क्या लक्षण हैं, यानी कि कैसे पता चलता है कि सामने वाले को या हमें या किसी और को कैंसर है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। उसके बाद कैंसर का उपचार क्या है, यानी कि क्या हम इसके उपाय कर सकते हैं, कैसे हम इसको रोक सकते हैं होने से, या हो जाए तो क्या हम इसका इलाज कर सकते हैं, ठीक है, इसके बारे में देखेंगे। और शुरू करते हैं कैंसर को। तो सबसे पहला कि कैंसर है क्या। तो जनरली आपने सुना होगा कि कैंसर जो है हमारी कोशिकाओं का अनियंत्रित विभाजन है। जनरली हमारी जो कोशिकाएं हैं वो बहुत ही डिसिप्लिन्ड होती हैं, है ना, सिंसियर होती है, वो अपनी आवश्यकता के अनुसार विभाजित होती है, यानी डिवाइड होती है, और फिर जब उनको लगता है कि हाँ डिवीजन का काम हो गया है तो वो रिलैक्स हो जाती है। लेकिन ये वाली जो कोशिकाएं हैं, ये वाली इन द सेंस की जो कैंसर वाली कोशिकाएं हैं, उनकी क्या हो जाती है, अत्तामाजी सटकली हो जाती है, यानी कि वो बावरी हो जाती है। और बावरी हो जाने के बाद उन्हें दुनिया की कोई फिक्र नहीं होती, वो बस एक ही धुन उन पे सवार हो जाती है, डिवाइड होना है, डिवाइड होना है, डिवाइड होना है, ठीक है। जैसे वो मोटिवेशनल स्पीकर्स बोलते हैं ना, yes I can do, I can do, बस इन पे वो भूत सवार होता है, I can divide, I can divide. तो ये डिवाइड करना शुरू कर देती है। और ये डिवीजन इतना खतरनाक होता है कि ये डिवाइड कर कर के ढेर लगा देती है, और उस ढेर से हमारे बॉडी के अंदर छोटी-छोटी गांठें बन जाती हैं। वो छोटी-छोटी गांठें कब बड़ी हो जाती हैं ये हमें पता भी नहीं चलता, और बहुत टाइम बाद ये डायग्नोस होता है कि आपको कैंसर है, ठीक है। चलिए, तो कैंसर क्या है, जैसे कि मैंने बताया, शरीर के किसी भाग या ऊतक की कोशिकाओं में होने वाले अनियंत्रित कोशिका विभाजन, अनकंट्रोल्ड, भाई कोई कंट्रोल नहीं है इनका, खुला खाता कर दिया है। विभाजन को जिसके कारण गांठ या जिसको हम नॉर्मल साइंटिफिक लैंग्वेज में क्या कहते हैं, ट्यूमर कहते हैं, का निर्माण होता है, उसे कैंसर कहते हैं। कैंसर के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है कि कैंसर की जो स्टडी की जाती है उसको क्या कहते हैं, ऑन्कोलॉजी कहते हैं। अब आप बोलेंगे कि ये कोशिकाएं बावरी क्यों हो जाती हैं, तो इसके बहुत से रीजंस हैं जो हम पढ़ेंगे, और बावरी होके ये करती क्या है वो भी पढ़ेंगे, आएंगे जैसे जैसे स्टेप्स हम बात करेंगे इसके बारे में। हमारे शरीर में कोशिका वृद्धि और विभेदन अत्यधिक नियंत्रित और नियमित होता है। जैसा कि मैंने कहा कि हमारी कोशिकाएं डिवाइड करती है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। जब उन्हें लगता है वो डिवाइड, डिवाइड करती हैं, वृद्धि भी करती हैं, विभेदन भी करती हैं, सब कुछ करती हैं, लेकिन बहुत ही डिसिप्लिन मैनर में, कंट्रोल्ड मैनर में, ठीक है, सिंसियरली करती हैं। कैंसर कोशिकाओं में ये नियामक क्रियाविधि टूट जाती है। नियामक का मतलब रेगुलेटरी, मतलब इनको जो रेगुलेट करना है, रेगुलेशन क्या होता है, किसी भी प्रोसेस को कब शुरू करना है, कब कितना स्पीड से चलाना है, कब रोक देना है, इसको हम रेगुलेशन कहते हैं, यानी नियामक कह रहे हैं। ये हमने जब हमने जीन नियंत्रण पढ़ा था तब भी पढ़ा था। तो इनमें ये जो रेगुलेशन है ये थोड़ा सा क्या हो गया है भाई, टूट गया है, मतलब इनका जो कनेक्शन था, जो इनको कंट्रोल कर रहा था, वो डिस्ट्रॉय हो गया एक तरह से। प्रसामान्य कोशिकाएं, प्रसामान्य मतलब वही नॉर्मल कोशिकाएं जो होती हैं, सेल्स होती हैं, ऐसा गुण दर्शाती है जिससे संस्पर्श संदमन कहते हैं। अब ये संस्पर्श संदमन बहुत ही हिंदी वाला वर्ड है, मैं आपको समझाती हूँ क्या होता है। कॉन्टैक्ट इनहिबिशन समझाऊंगी क्या होता है, पहले हम इसकी रामायण पढ़ लें फिर आगे बढ़ते हैं। और इसी गुण के कारण दूसरी कोशिकाओं से उनका संस्पर्श उनकी अनियंत्रित वृद्धि को संदमित करता है। समझा रही हूँ, ये जो भी जो जो चार चार किलो के वर्ड आपके सामने आ रहे हैं मैं सबको समझा दूंगी, एक बार मुझे इसकी खत्म करने दो। ऐसा लगता है कि कैंसर कोशिकाओं में, में यह गुण खत्म हो जाता है, जिसके फलस्वरूप कैंसर कोशिकाएं विभाजित होना जारी रख कोशिकाओं का भंडार खड़ा कर देती है, जिसे अर्बुद या ट्यूमर कहते हैं। अब सुनो मेरी, हमने इसकी सुनी, आप मेरी सुनो, ठीक है। मुझे भी तो मेरी बायो उगलनी है ना, अंदर जो जमा करके रखी है। अभी क्या है कि नॉर्मल सेल्स और इन सेल्स में अंतर क्या है ये भी समझ जाओगे आप कि ये सेल उनसे डिफरेंट क्यों है, तो आप बोलेंगे ये बावरी है, पर बावरी क्यों है, कैसे बावरी है वो भी समझेंगे, और क्या होता है वो भी समझेंगे। देखो नॉर्मली क्या होता है, ये एक हमारी नॉर्मल सेल है, सामान्य कोशिका, ठीक। इसको अगर मैं किसी लैब के अंदर या नॉर्मल बॉडी के अंदर भी मान लो, लेकिन हम तो भाई बोर्ड पे कर रहे हैं, हम लैब बना देते हैं इसको। लैब के अंदर मैंने कोई कोशिका रखी और उसको वो सारे न्यूट्रिएंट्स दिए जो इसे चाहिए, सारे वो पोषक तत्व जो कोशिका को वृद्धि और विभाजन के लिए चाहिए होते हैं, मैंने इसको दिए, ठीक है, और कहा लो विभाजित हो। अब क्या होता है, ये कोशिका विभाजित होती है, नॉर्मल वाली विभाजित होगी, विभाजित होगी, विभाजित होगी, इधर कोई कोशिका है वो भी विभाजित होगी, विभाजित होगी, विभाजित होगी और विभाजित होगी। अब जब ये कोशिका, एक कोशिका किसी दूसरे कोशिका के संपर्क में आ जाती है, ये यहाँ से विभाजित होना शुरू हुई, यहाँ तक आई, ये यहाँ से शुरू हुई, यहाँ तक आई, दोनों तरफ से ये कोशिकाओं से टच हो गई, तो इसको पता चल गया कि अब आगे जगह नहीं है, है ना। जब हम लाइन में खड़े हों, किसी जगह पे खड़े हों, बस में खड़े हो, ठूसा ठूस आ रही है, तो आप एक तो आराम से बैठे हो, जब तक आप आराम से बैठ पाओगे बस में घुसते जाते हैं, घुसते जाते हैं, घुसते जाते हैं। फिर जब वो एक आदमी दूसरे आदमी से टच करने लगता है, एक आदमी का पसीना दूसरे आदमी को सूंघने सुंघाने लगता है, तो आपको लगता है नहीं अब अब इस बस में नहीं बैठ सकते, तो आप क्या होते हो, उतर जाते हो कि जगह नहीं है। ऐसा ही यहाँ पे है, ठीक। यहाँ पे क्या है भाई, जैसे इनको लगा कि एक कोशिका दूसरी कोशिका से टच हो गई, यानी कि कांटेक्ट में आ गई, जिसको शुद्ध हिंदी में हम बोल रहे हैं कि संस्पर्श में आ गई। संस्पर्श का मतलब सेम कोशिका के स्पर्श में आ गई, तो वो क्या करती है, उसको सिग्नल मिल जाता है कि अब कोशिका विभाजन नहीं करना है क्योंकि जगह नहीं है। और इसी को हम कह रहे हैं कांटेक्ट इनहिबिशन। इनहिबिशन का मतलब होता है संदमन करना यानी रोकना, इसीलिए इसको हम बोल रहे हैं संस्पर्श संदमन। ये नॉर्मल प्रोसेस होता है विभाजन का कि भाई कोशिका विभाजन रुकता कब है, तब रुक जाता है जब उसको ऐसे कुछ सिग्नल्स मिल जाते हैं। ये तो नॉर्मल कोशिका की बात हुई। लेकिन अगर हम कैंसर कोशिकाओं की बात करें, कैंसर कोशिकाओं की बात करें तो मैंने कहा इनकी माजी सटकली है, मतलब इन अतामाजी सटकली हो गया इनके साथ। ये क्या यहाँ से डिवाइड की, यहाँ से डिवाइड की, यहाँ से डिवाइड की, फिर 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 अब ये रुकती नहीं है, इनका ये कांटेक्ट इनहिबिशन खत्म हो गया है, ये प्रोसेस इन पर काम नहीं कर रहा है, जो उसने कहा कि क्रियाविधि टूट गई है, इनका जो है सेंस काम नहीं कर रहा। अब ये क्या विभाजित होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, ये लो इसने जारी रखा है। अब जारी रखा है तो यहाँ पे क्या बन गया है भाई, ढेर बन गया है। तो ये ढेर क्या कहलाता है, गांठ, जिसी को हम क्या कह रहे हैं, ट्यूमर।
ठीक, ये हो आ, फर्क होता है नॉर्मल और कैंसर वाली कोशिकाओं में। ठीक है, ये ट्यूमर कोशिकाएं कहलाती है। अब इन कोशिकाओं को हम नॉर्मल कोशिकाएं नहीं कह सकते, है ना। अब इनको क्या कहना पड़ेगा, ट्यूमर सेल्स या कैंसर सेल्स कहेंगे। ठीक है, ये किस वजह से होता है, अभी वजह हम पढ़ेंगे, बहुत सारी वजह है किसी के दिमाग को खराब करने की, तो वो हम पढ़ेंगे। जिसे अबुर्द, हिंदी में तो वही अबुर्द कहते हैं और इंग्लिश में हम इसको क्या कहते हैं, ट्यूमर कहते हैं। ट्यूमर दो प्रकार का होता है। देखो इसमें भी वैरायटी है। मान लो कोई आइसक्रीम खा रहे हो, कौन सी आइसक्रीम खाएंगे, ये वाली खाएंगे या ये वाली खाएंगे, तो इसके पास भी वैरायटी है, मतलब आप चॉइस कर लो आपको कौन सा कैंसर करवाना है। ठीक है, हालांकि दोनों कैंसर नहीं है। अभी मैं आपको एक इंफॉर्मेशन दूंगी जिससे आपको पता चलेगा कि फर्स्ट वाले को हम जनरली कैंसर नहीं बोलते हैं। ठीक है, लेकिन वही एनसीईआरटी कह रही है और जनरली सारी मेडिकल लाइन में यही दो टाइप के कैंसर्स जो हैं बताए जाते हैं, तो हम इसीलिए बता रहे हैं। पहला है सुदम अबुर्द, खतरनाक नाम है ना, और दुर्दम अबुर्द। बायो वालों को तो है ना अपनी जनरेशन में अगर उनको बताओ कि मेरे बच्चे को है ना बायो दिलवानी है मुझे, तो घर परिवार में नाम रखना शुरू कर देना चाहिए ऐसे अजीब अजीब से मजेदार वाले। ठीक है, थोड़ा यूनिक भी हो जाएगा, आजकल लोगों को बहुत यूनिकनेस चाहिए, तो थोड़ा सा अच्छा लग रहा है ना सुदम, किसी का नाम भी नहीं होगा। इसका इंग्लिश में नाम है, ठीक है, बेनिन ट्यूमर कहते हैं इसको। अब ये इसका जी साइलेंट है क्योंकि ये बहुत शांत स्वभाव का है, इसको ज़्यादा चीख चिल्लाना पसंद नहीं है, इतना इतना साइलेंट है कि ये बोलता है मेरा नाम भी मत लो। ठीक है, उसके बाद है दुर्दम ट्यूमर, जिसको हम बोलते हैं मैलिग्नेंट। ठीक है, ये दो प्रकार के ट्यूमर हमारे पास अवेलेबल है। इसमें से फर्स्ट वाला तो ट्यूमर है भी नहीं, पर जनरली हम क्लासिफाई इसी ग्रुप में करते हैं जैसा कि मैंने कहा। सुदम ट्यूमर सामान्य अपने मूल स्थान तक सीमित रहता है, शरीर के दूसरे भागों में नहीं फैलते तथा इससे मामूली क्षति होती है। ठीक है, ये क्या है, जैसा कि इसका जी साइलेंट है तो ये खुद भी साइलेंट स्वभाव का है, ज़्यादा इसको लोगों को दिक्कत करने में कोई दिलचस्पी नहीं है, ये होता है होके वहीं रुक जाता है, ज़्यादा दूसरे भागों में फैलने फालने की इसको आदत नहीं है, इसको फेमस नहीं होना है। ये बहुत ही क्या है, इनवर्ट यानी कि इंट्रोवर्ट स्वभाव का क्या है, प्राणी है। तो बेनिंग, बेनिंग भी कहते हैं, बेनिन, और कुछ उसको बनिन भी कहते हैं, तो दोनों ही सही है। ठीक है, प्रोनाउंसिएशन का फर्क है थोड़ा सा, जी नहीं बोलना है बस, है ना, जी लगाना ही नहीं है। ये क्या है, ये बहुत ही सिंपल स्वभाव के हैं। सुदम अबुर्द यानी कि जो नॉर्मल ट्यूमर होता है, सामान्य अपने मूल स्थान मूल स्थान तक सीमित रहते हैं, शरीर के दूसरे भागों में नहीं फैलते तथा इन, इनसे मामूली क्षति होती है, इनसे ज़्यादा कोई नुकसान नहीं होता। जैसे कि नॉर्मल मैं आपको बता देती हूँ कि किसी के नॉर्मली गांठ हो जाती है, वो वहीं के वहीं रहती है, उसको शुरू से है बचपन से उसी सेम जगह पे होती है। जनरली आप जो देखते हैं मोल, जिसको हम मस्सा भी कहते हैं, है ना, मस्से हो जाते हैं, मेरे फेस पे भी आपको दिख रहे हो। हालांकि ये मेल वो वाले हैं, मेलेनिन वाले मस्से हैं, पिगमेंट वाली डिसऑर्डर है ये, लेकिन नॉर्मली मस्सा आपने देखा हो, वहाँ पे भी क्या होता है, सेल्स कलेक्ट हो जाती है और उसमें मेलेनिन इकट्ठा हो जाता है बहुत ज़्यादा मात्रा में, जिसकी वजह से वो काला दिखता है। तो मस्सा है, कई और भी गांठें होती हैं, कई लोगों के आपने देखी हो कि फील किया हो अपने घर परिवार में कि छोटी सी एक गांठ होती है लेकिन वो वहीं के वहीं रहती है, उससे कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता। और उसको नॉर्मल आप किसी भी जगह पे डॉक्टर के पास जाके आप उसको सीजर करके क्या कर सकते हो, निकलवा भी सकते हो। वैसे वो नुकसानदायक नहीं होती है। ये एक ही जगह पे रहते हैं और बहुत ही शांत है, इनको ज़्यादा फेमस होने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये बहुत ही इंट्रोवर्ट नेचर के प्राणी, प्राणी तो क्या है, ट्यूमर है बेचारे, ठीक है। चलिए क्या है मैं आपको समझा देती हूँ कि ये क्या होते हैं। मान लो किसी जगह पे कोई ट्यूमर बना हुआ है, अब ये यहीं के यहीं रहेंगे, यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। आप अभी है, दस साल बाद भी देखोगे तब भी वहीं रहेगा, बढ़ता भी नहीं है, जनरली नहीं बढ़ता, ठीक है। बढ़ता है तो फिर आपको वही सिजेरियन से निकालना ज़्यादा, सॉरी सिजेरियन बोल दिया मैंने, सर्जरी से निकालना ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। आपको सर्जरी करके इसको क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, ठीक है, अगर ये बढ़ रहा है तो। नहीं तो ये एज इट इज रहते हैं, गांठ की फॉर्म में रहते हैं, कहीं नहीं जाते, उसी जगह पे रहते हैं और दिखते रहते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया मस्से वगैरह। उसके बाद है दुर्दम वाले, जिसको हम मैलिग्नेंट बोल रहे हैं। दुर्दम अर्बुद प्रचुरोद्भवी कोशिका, ये प्रचुरोद्भवी कोशिका मतलब नियोप्लास्ट कोशिकाओं का पुंज है जो नव द्रव्य, जहां पे लिखा हुआ है नियोप्लास्ट कोशिकाएं कहलाती है। क्या है ये प्रचुरोद्भवी, मतलब इनमें अनकंट्रोल्ड डिवीजन हो गया है। अनकंट्रोल्ड डिवीजन मतलब ये विभाजित होती जा रही है, होती जा रही है, मतलब इनमें कोशिका द्रव्य भी बहुत एक्टिव हो गया है, है ना, माल भी सारा कलेक्टेड है, क्योंकि कोशिका ऐसे थोड़ी ना विभाजित होती है, कोशिका विभाजित नहीं हो सकती। इनमें जनरली एक केमिकल आ जाता है जिसको हम बोलते हैं टीलोमरेज। ये टीलोमरेज क्या होता है मैम, बताते हैं। टीलोमरेज देखो, नॉर्मल जो कोशिका होती है ना, शायद आपने अभी तक पढ़ा नहीं होगा, सेल डिवीजन कभी पढ़ा है तो इस डिटेल लेवल पे नहीं पढ़ा है कि जब सेल डिवाइड होती है तो सेल में जो क्रोमोसोम होते हैं, क्रोमोसोम का जो सिरा होता है उसको क्या कहा जाता है, जो हेड होता है, जो जिसको हम टीलोमरेज बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं, जो हेड होते हैं टीलोमर्स।
अब ये जो टीलोमर्स है ना, ऐसा कहा जाता है कि ये हमने पढ़ा भी था जेनेटिक वाले चैप्टर में कि ये एक से दूसरी पीढ़ी में जनरली ट्रांसफर नहीं होते, है ना। इनमें हमारे ऐसा बोल सकते हो कि जो हमारे काम के जीन्स हैं वो इनमें नहीं होते, काम के जीन्स जो हैं वो बीच में होते हैं। और ये जो टीलोमर्स है ये क्या होते हैं, इसका कोना होता है एक तरह से। अब जब भी कोशिका डिवाइड करती है ना, जब भी कोशिका डिवाइड करती है तो ये टीलोमर्स की साइज छोटी होती जाती है। जैसे पहले ये इतना था तो अब क्रोमोसोम आपका इतना हो गया, फिर एक बार फिर डिवाइड किया तो क्रोमोसोम का साइज और छोटा हो गया। ये टीलोमर्स डिवाइड करते रहते हैं, सॉरी क्रोमोसोम जो है डिवाइड करते रहते हैं और टीलोमर्स की साइज छोटी होती जाती है और क्रोमोसोम की साइज भी छोटी होगी क्योंकि क्रोमोसोम का लेंथ छोटा हो रहा है, टीलोमेर हर बार गायब हो रहा है, ठीक है, डिसॉल्व होके चला जा रहा है। इसी वजह से सेल हमेशा एक फिक्स नंबर तक ही क्या करती है, डिवाइड करती है, और वो हर सेल का अलग है। मान लो कि एक सेल जो है वो 20 बार विभाजित हो रही है, ठीक है, कोई 5 बार हो रही होगी, कोई 25 बार हो रही होगी, तो इसको बोलते हैं हम सेल लाइन। क्या बोलते हैं इसको? सेल लाइन बोलते हैं कि एक कोशिका का कितनी पीढ़ियों तक विभाजन हो रहा है उसको हम सेल लाइन बोलते हैं। वो 5 बार भी 10 बार भी होता है, वो डिपेंड करता है कि उसकी कितनी ताकत है, वो अपने टीलोमियर्स की एक लिमिट तक उसको लगता है कि अब इससे ज़्यादा क्रोमोसोम को छोटा नहीं कर सकते, वरना जरूरी जीन्स जो हैं वो भी क्या हो जाएंगे, धीरे धीरे खत्म होने लग जाएंगे, क्योंकि सिरे जा रहे हैं हर बार, ठीक है। तो ये सेल लाइन होती है। लेकिन ये जो कोशिकाएं हैं जो अनियंत्रित विभाजित हो रही हैं, अब ये तो अनलिमिटेड विभाजित हो रही है, तो आप बोलेंगे कि इसका क्रोमोसोम तो बचेगा ही क्या अगर ये 100-150 बार विभाजित हो गई तो। तो इनमें एक एंजाइम की प्राप्ति हो जाती है, इन्हें इन्हें एक मैजिकल पावर मिल जाती है जिसको बोलते हैं टीलोमरेज। ये एक एंजाइम है, ये जो है इन कोशिकाओं को मिल जाता है। वो गेम होता है ना, गेम में एक पावर मिल जाती है जब हम लेवल पास करते हैं, तो इसको ऐसा टीलोमरेज एंजाइम मिल गया है कि ये टीलोमरेज बनाता रहता है और जिसकी वजह से जो है टीलोमरेज गायब भी होता है तो फिर से बन जाता है। जो ये टीलोमरेज गायब हो रहे हैं, सॉरी टीलोमर्स गायब हो रहे हैं, ये गायब होंगे तो क्या होते जाएंगे, नए टीलोमर्स बनते जाते हैं, सिरे बनते जाएंगे, तो गुणसूत्र कभी छोटा होगा नहीं और सेल जो है वो क्या हो जाएगी, अनियंत्रित विभाजित होने के लिए हमेशा रेडी रहेगी। तो इनमें 100-150 चक्र हो जाते हैं। तो ये एक खासियत होती है। तो ऐसी सिचुएशन किस में आ जाती है, हमारी कैंसर सेल्स में आ जाती है।
और इन कोशिकाओं में जीव द्रव्य भी है, वो बहुत ही एक्टिव और ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार की जो सेल होती हैं उन्हीं को हम क्या कह रहे हैं, नियोप्लास्टिक सेल्स कह रहे हैं। ये बहुत तेजी से बढ़ती हैं और आसपास के सामान्य ऊतकों पर हमला करके उन्हें क्षति पहुंचा देती है। ये वाला जो कैंसर है जिसको हम मेलिंगन, मेलिग्नेंट कह रहे हैं, ये मेलिग्नेंट क्या करता है कि मान लो यहाँ पे ट्यूमर है, यहाँ पे ट्यूमर सेल्स बनी है और यहाँ पे हमारी कोई ब्लड वेसल्स जा रही है। भाई ब्लड वेसल्स तो सभी जगह है ना। अब ये क्या होता है, इसको बड़ा घूमने का शौक है, फेमस होने का शौक। ये क्या करती है, यहाँ से एक दो कोशिकाएं या उनसे निकला हुआ लिक्विड, लिक्विड मतलब वही ये प्रचुरोद्भवन जो जीव द्रव्य है इसका, ये भी खतरनाक है क्योंकि इसमें भी टेलोमरेज है, है तो ये बावरी वाली कोशिकाएं, तो इनसे निकला हुआ जो फ्लूइड होगा वो भी बावरा होगा। या तो कोशिका खुद आ जाए कहाँ पे, हमारे रक्त वाहिकाओं में, जिसको हम ब्लड वेसल्स बोलते हैं, ब्लड के अंदर आ जाए। अब ब्लड के अंदर कोई चीज आ गई है तो उसको रोकना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि ब्लड जो है वो तो पता नहीं कहाँ कहाँ जाएगा, है ना, पूरी बॉडी के अंदर सर्कुलेट होगा और जहां जहां वो जाएगा इन कोशिकाओं को लेता जाएगा और किसी न किसी, अब जहां जहां गया कोशिकाओं तो को लेता गया, तो इस तरह ये कोशिकाएं और इनका जो बावरापन है, ये जो क्रेजी कोशिकाएं हैं, ये बॉडी के हर पार्ट में कहीं भी जाकर क्या करेंगी, लग जाएंगी, चिपक जाएंगी और वहां पे स्टार्ट कर देंगी फिर से अपना डिवीजन, और बॉडी के अलग-अलग पार्ट में ट्यूमर बनना शुरू हो जाएगा। और इसी को हम जनरली मेन कैंसर जो हम कहते हैं वो इस वाले को ही कहते हैं। जो सुदम वाला कैंसर है, भाई सुदम से सुदामा याद रह जाएगा क्या आपको, है ना। सुदामा देखो कितना शांत था, उसको कुछ नहीं चाहिए था, कृष्ण भगवान से सिर्फ मिलने आया था, ठीक है। तो वो जो है वो सुदामा जी, आप इसको देख सकते हैं कि ये जो है सुदामा जी है, बिल्कुल सीधे साधे, बढ़ते हैं वहीं रह जाते, कहीं नहीं जाते। और वो जो है वो खतरनाक वाला है, ये दुर्दम वाला, इसी को हम कैंसर कहते हैं। और अगर आपने टाइमली इसको बॉडी से निकलवा लिया और कुछ पार्ट इसका वहां पे नहीं रह गया, तब तो ये वहीं पे रुक जाएगा, नहीं तो फिर पता ही है आपको क्या क्या कर सकता है ये, ठीक है। चलिए, अबुर्द कोशिकाएं सक्रियता से विभाजित और वर्धित, वर्धित का मतलब ग्रोथ करती हैं, जिससे वे अत्यावश्यक पोषकों के लिए सामान्य कोशिकाओं से स्पर्धा करती है और उन्हें भूखा मारती है, ठीक है। अब विभाजन होना है, मैंने कहा आपको एनर्जी की जरूरत है, विभाजन ऐसे तो होगा नहीं, एनर्जी चाहिए, पोषक तत्व चाहिए, किससे लेगी, अपने पास वाली कोशिकाओं से विभाजन करने के लिए। जो अच्छी वाली कोशिकाएं उनसे भी ये क्या कर लेगी, सारा एनर्जी ले लेगी, सारे खाद्य पदार्थ पोषक तत्व सब ले लेगी, तो आसपास की कोशिकाएं क्या हो जाएंगी, भूखी मर जाएंगी। भूखी मर जाएगी तो उनका जो कार्य करने की क्षमता है वो कम हो जाएगी। उससे क्या होगा, उससे आपकी बॉडी की एक्टिविटी पे फर्क पड़ेगा, ठीक है, आप वीक हो जाओगे, वेट लॉस हो जाएगा आपका, क्योंकि सारा खाना तो ये खा रही हैं और बढ़ाए जा रही हैं ट्यूमर को। ऐसे अर्बुदों से उतरी हुई कोशिकाएं रक्त द्वारा दूर दराज स्थलों पर पहुंच जाती है, जहां और जहां पे भी ये जाती है नए अर्बुद बनाना प्रारंभ कर देती है, ठीक है। मेटास्टेसिस कहलाने वाला यह गुण दुर्दम अर्बुदों का सबसे डरावना गुण है। मेटास्टेसिस क्या है, यही गुण आपको पूछ ले कि मेटास्टेसिस क्या है, तो ट्यूमर सेल्स का ब्लड के थ्रू या रक्त के द्वारा विभिन्न भागों तक पहुंचकर अर्बुद को बढ़ाना या ट्यूमर को फैलाना क्या कहलाता है, मेटास्टेसिस। ये एक और इनकी खासियत है, इनके पास टीलोमरेज है, इनके पास ये क्वालिटी है मेटास्टेसिस की, और साथ में वो तो है ही विभाजित होने की अनियंत्रित विधियां। तो ये सारी चीजें जो हैं इनको स्पेशल मिली हुई है। वे कारक जो कैंसर को प्रेरित करते हैं, अब हम बात कर लेते हैं कि कैंसर होता क्यों है, तो वहीं पे आ रहे हैं हम। वे कारक जो कैंसर को प्रेरित करते हैं उन्हें कैंसर कारक या कैंसरजन या इंग्लिश में इसे बोलते हैं कार्सिनोजेंस, ठीक है, कहते हैं। ये चार प्रकार के हैं जिसको हम डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला प्रकार जो है वो है आयनिककारी किरणें, यानी कि जो हमारी आयनाइजेशन रेडिएशन होती है या रेज होती है उनको, ठीक है, जैसे एक्सरे, इसीलिए कहा जाता है कि ज़्यादा एक्सरे नहीं कराना चाहिए। और मैंने आपको जब वो चैप्टर पढ़ाया था ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाला, तब मैंने आपको कहा था कि डिलीवरी के टाइम भी जनरली जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसको मैक्सिमम तीन बार सोनोग्राफी कराने की आ, कहा जाता है डॉक्टर द्वारा, वो भी ज़रूरत होती है, दो में भी काम चल जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं कराया जाता, क्योंकि सोनोग्राफी में जो रेज निकलती है वो बहुत हार्मफुल होती है, वो कार्सिनोजेंस का कार्य कर सकती है। एक्सरे, एक्सरे भी क्या है, एक कार्सिनोजेंस ही है जो आप पढ़ रहे हैं, इसलिए ज़्यादा नहीं, हर थोड़ा कुछ हो मेरा दर्द हो रहा है, अच्छा हाथ मूव कर रहा है बढ़िया से, कह रहे हैं नहीं नहीं मैं तो एक्सरे कराऊंगा, हो सकता है मेरी हड्डी टूट गई हो, ऐसा नहीं, ठीक है, मजे करने के लिए एक्सरे ना कराएं। उसके बाद गामा किरणें, ये सब आपको पता है। पराबैंगनी किरणें जो कि सनलाइट से निकलती है, सनलाइट भी क्या है, कोई इतनी वो नहीं है, ठीक है, तो ज़्यादा सनलाइट में रहना भी आपके लिए क्या हो सकता है, घातक हो सकता है।
भौतिक उद्दीपक यानी कि फिजिकली जो हमारे फैक्टर्स हैं वो कैसे हमको कर सकते हैं। जैसे कश्मीर में ठंड से बचने के काम में ली जाने वाली कांगरी, कांगरी क्या है, कुछ नहीं, एक अंगीठी होती है, ठीक है, उसमें आग जल रही होती है, लेकिन क्योंकि वहाँ पे ठंड बहुत होती है तो दिन भर लोग जो है वो कांगरी के आसपास बैठे रहते हैं, तो भाई एक तरह से बहुत टेम्परेचर उसका हाई है, है ना, हीट निकल रही है उसमें से, और आप दिन भर उसके पास बैठे रहोगे तो आपकी सेल्स क्या हो सकती है, कैंसर की तरफ बढ़ सकती है। आपकी सेल्स में ऐसा कोई चेंज हो सकता है, म्यूटेशन, उत्परिवर्तन भी देखो एक प्रकार का कार्सिनोजेंस ही है, म्यूटेशन। ये हमने म्यूटेशन में पढ़ा भी था कि अगर आपके जीन्स में कोई ऐसा परिवर्तन हो जाए जिससे वो कैंसरकारी के रूप में कार्य करने लग जाए तो फिर भी आपको क्या हो सकता है, कैंसर होता है। उसकी मैं आपको एक अभी आएगा खैर तभी बता दूंगी। रासायनिक कारक, ठीक है, केमिकल फैक्टर्स क्या हैं, कैफीन जो कि चाय में होता है, कॉफ़ी में होता है, चाय से भी ज़्यादा कॉफ़ी में होता है। आप जो ये कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, पेप्सी, लिम्का, अब आप बोलेंगे मैम पिछले चैप्टर अभी वाले जो पिछले डिजीज़ पढ़ाई थी आपने आइसक्रीम से लेकर समोसे तक खाना छुड़वा दिया हमसे, अब आप एक बचा था सॉफ्ट ड्रिंक उस पर आ गई हैं कि उसमें भी क्या होता है, कैफीन होता है। होता है, आप जनरली ऐड देखेंगे तो कई आजकल ऐड में ये देने लग गए हैं कि ये जो प्रोडक्ट है ये कैफीन युक्त है, क्योंकि कैफीन जो है वो क्या है, कार्सिनोजन है, कैंसर का कारक हो सकता है। अब जरूरी नहीं है कि खाओगे तो होगा, लेकिन अगर आपकी सेल्स में वो क्वालिटी नहीं है कि वो उस कैफीन को हजम कर पाए, है ना, और उसमें ऑलरेडी कोई उत्परिवर्तन हुआ हुआ है और उसको कैफीन और ऊपर से दे दो आप, तो फिर आपको कैंसर हो सकता है। टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन, आप ये कह रहे होंगे ये तो हमारे लिए बहुत जरूरी है। ये ऐसे नहीं कि आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन है तो वो कैंसर पैदा कर रहा है, ये ऐसे है कि एक्सेसिव टेस्टोस्टेरोन या एस्ट्रोजन आपकी बॉडी के अंदर रिलीज हो रहा है ग्लैंड्स से, ठीक है, ओवरी से या टेस्टिस से। या फिर कई लोग क्या होते हैं, आजकल तो बहुत मॉडर्न एज है, आपको पता है जो फिल्म स्टार होते हैं वो अपना, अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए, है ना, अच्छा फिगर मेंटेन करने के लिए बाहर से क्या करते हैं, एस्ट्रोजन एंड्रोजन्स को लेते हैं उनके लुक के लिए, उनकी बॉडी के लिए, तो इंजेक्शन के थ्रू या दवाइयों के थ्रू कैसे भी लेते हैं, ठीक है। तो वो जो है वो आपके लिए क्या हो सकते हैं, हानिकारक हो सकते हैं। आपने सुना भी होगा, देखो जनरल बात है, बहुत सारे एड्स आते हैं टीवी में, है ना, वो बोलते हैं ब्रेस्ट इनलार्जमेंट के लिए टैबलेट ले लो, फिगर मेंटेन करने के लिए ये टैबलेट है जो आपकी बॉडी को अच्छा सा फिगर प्रोवाइड करवाएगी। तो फिर हम जब इन बहकावों में आ जाते हैं और ये ऊपर से लेने लगते हैं टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन, तो नुकसानदायक है। और मैंने आपको याद है बताया था कि जब हम प्रेगनेंसी प्रिकॉशंस देख रहे थे है ना, तब भी हमने कहा था कि बहुत सारी टेबलेट ली जाती है प्रेगनेंसी को रोकने के लिए, उसमें एंटी एस्ट्रोजन और एंटी प्रोजेस्टेरोन के केमिकल्स मिले होते हैं। तो फिर आप एंटी वाले तो ठीक है, लेकिन एक्सेसिव भी दिया जाता है, दोनों तरह से काम करता है, मैंने आपको बताया था, अगर आपको पिछली क्लास याद आ रही हो, तब भी वो भी एक तरह से क्या है, फिर आपको नुकसान पहुंचाएंगे, कैंसर का कारक हो सकते हैं। ठीक है, सिगार सबको पता ही है, सब मूवीज देखते हैं, तंबाकू खाना है ना, सिगरेट, भारी धातु आयन, यानी कि आपके पीने के पानी में या खाने में कोई ऐसा फ्लोराइड आ रहा है, कोई हैवी मेटल आ रहा है, टंगस्टन आ रहा है और ऐसी चीजें आ रही है, ये सब भी क्या करते हैं, कैंसर का कारक हो सकते हैं। आदि मुख्य रासायनिक कैंसर कारक होते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम बायोलॉजिकल फैक्टर की, यानी कि जैविक कारक की। कुछ वायरस जैसे एप्स्टीन बार वायरस, ये नाम है आपको याद करने हैं, क्या है क्यों है, अभी इसको छोड़ दो, बस नाम याद कर लो। Herpes simplex virus, S V forty virus, cancergen virus जो कि ऑन्को वायरस भी कहलाते हैं, ये स्पेशली कैंसर के लिए बने हुए हैं। ठीक है, कैंसरजन विषाणुओं में विषाणवीय अर्बुद यानी कि viral tumour gene viral oncogene पाया जाता है। कुछ ऐसे वायरस है जिनमें स्पेशल जीन पाया जाता है जो अगर आप में आ जाए तो आप में उस जीन को डाल देता है और उस जीन से आप क्या हो सकते हैं, कैंसर के प्रति पॉजिटिव हो सकते हैं। ठीक है, ये इसमें ऐसा जीन पाया जाता है, विषाणवीय अर्बुद जीन पाया जाता है। किसमें, वायरस में, ये कैंसरजन जो वायरस है इनके अंदर, जिसको हम वायरल ऑन्कोजीन भी कहते हैं। ठीक, तो इससे भी आप क्या हो सकते हैं, कैंसर से पीड़ित हो सकते हैं। कैंसर संक्रामक रोग नहीं है तथा यह वंशागत भी नहीं होता। ऐसा नहीं है कि आप अगर किसी, मतलब ये क्या है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है, फैलती नहीं है। ऐसा नहीं है कि सामने वाले को कैंसर है आप उसके साथ रहोगे तो आपको कैंसर हो जाएगा, क्योंकि कई लोग जो उनको थोड़ी एजुकेशन कम होती है या समझदारी नहीं होती तो वो समझते हैं जैसे एड्स फैलता है वैसे कैंसर भी फैलता है, वो बिल्कुल उसको घर से अलग रख देंगे, नहीं नहीं इसको कैंसर है इसके बर्तन भी अलग रखो, ऐसे वैसे होता है। जनरली सामाजिक प्राणी है हम, हमारी सबके इमोशन सबके अलग अलग होते हैं, तो ऐसा होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, कैंसर आपको नहीं फैलता है। ठीक है, तथा यह वंशागत भी नहीं होता। ऐसा भी नहीं है कि आपके पेरेंट्स को है और तो आपको हंड्रेड परसेंट होगा। म्यूटेशन हो जाए वो बात अलग है, क्योंकि म्यूटेंट जीन तो ट्रांसफर हो सकते हैं, लेकिन जनरली ये हेरिडिटी नहीं है इसमें। ठीक है, वंशागत इनहेरिटेंस नहीं होता इसमें। प्रत्येक कोशिका में कुछ कोशिकीय प्रोटो ऑन्कोजीन्स पाई जाती हैं जो कैंसर कारकों से उत्तेजित हो सक्रिय हो जाती है। सक्रिय कोशिकीय ऑन्कोजीन्स कोशिकाओं में अनियंत्रित विभाजन को प्रेरित करती है और कैंसर उत्पन्न करती है। यही मैं आपको समझाना चाह रही थी कि आप बोलेंगे कि क्या ऐसा हो जाता है तो ये सब कारक जो हमने पढ़े ये हमें कैंसर फैला देते हैं। तो क्या होता है वो बताती हूँ मैं आपको कि मान लो ये हमारी सेल है, है ना, मुस्कुराती हंसती खेलती बेचारी, पता नहीं है इसको कि इसको कैंसर होने वाला है, अभी प्रिया मैम इसको कैंसर करवाने वाली है। हमारे सेल में एक जीन होता है, एक मतलब जीन्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं प्रोटो ऑन्कोजन जीन। ये नॉर्मल जीन है, जब तक ये नॉर्मल बिहेव करेगा आपकी कोशिकाएं नॉर्मल से चलती रहेंगी, ये नॉर्मल सेल डिवाइड करेंगी फिर रुक जाएंगी ऐसे। अब जो आप ये सब कर रहे हैं, मतलब अगर सन रेज, म्यूटेशन, एक्सरे, जो भी मैंने कारक बताए, कैफीन आपने लिया और इस तक वो पहुंचा। अब ऐसा नहीं कि पहुंचेगा तो ज़रूर होगा, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि आप पीते ही हैं, चाय सभी पीते हैं, कॉफ़ी सभी पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक सभी पीते हैं, लेकिन कई बार ये सब कारक जो हैं ये इसको क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं, इसको भड़का देते हैं, अंदर जाके इसकी काउंसलिंग कर देते हैं कि नहीं तू प्रोटो ऑन्कोजीन है, तेरे नाम के साथ ऑन्कोजीन लगा हुआ है, ठीक है, तू कैंसर पैदा करने के लिए बना हुआ है, जाग, ऐसे करके इसको भड़का देते हैं। और भड़का देते हैं तो ये क्या हो जाता है, किसमें बदल जाता है, ऑन्कोजीन्स में बदल जाता है, ऑन्कोजन जीन, जिसको हम कार्सिनोजन भी कह रहे हैं, ठीक, उसमें बदल जाता है। बस भड़का तो काम खराब। अब ये कोशिका के अंदर रहेगा और इसको डिवाइड करने के लिए बोल देगा कि चलो मेरा काम तो अनियंत्रित विभाजित होना है, मैं तो भाई अनियंत्रित विभाजित होऊंगा। तो इनको हम बोलते हैं ऑन्कोजीन्स, ये हम में होते हैं। और इन फैक्टर्स जो पीछे हमने पढ़े, इसकी वजह से कई बार कोशिका की क्या हो जाती है, ब्रेन वॉश हो जाता है ना, दिमाग खराब हो जाता है उसका। चलिए कैंसर के क्या-क्या लक्षण है हमारे पास वो देख लेते हैं। सबसे पहला, यह कोशिकाओं में होने वाला अनियंत्रित विभाजन है, ये तो हमने देख ही लिया, जो कोशिकाओं में अनियंत्रित वृद्धि करता है जिससे गठान बन जाती है। कैंसर की कोशिकाओं का आकार सामान्य कोशिकाओं से बड़ा होता है, ठीक है, नॉर्मल सेल से इनकी साइज जो है वो बड़ी, क्योंकि इनमें पता है जीव द्रव्य बहुत ज्यादा क्वांटिटी में है, विभाजन भी बहुत जल्दी से करिए। कैंसर के कारण अंगों में ट्यूमर बन जाता है, मतलब वही गिठान बन जाती है, परंतु प्रत्येक ट्यूमर या तिल कैंसर नहीं होता। ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, है ना, कि जरूरी नहीं है किसी को मस्सा है तो उसको कैंसर है, या किसी को अगर वो छोटी गठान है तो वो कैंसर ही है, क्योंकि वो सुदम टाइप का क्या हो सकता है, बेनिन टाइप का क्या हो सकता है, कैंसर हो सकता है, जिसको आप हटा सकते हो, ठीक है। या तिल होना कैंसर नहीं है। कई बच्चे भड़क गए होंगे, मैम मुझे भी मस्सा है। ट्यूमर निरंतर रूप से वृद्धि करने लगता है। ट्यूमर कोशिकाओं की खासियत है, उनको तो अनियंत्रित विभाजित होना है, वो जहां पे भी रहेगी बस विभाजित, मतलब वो गिठान जो आपको कहीं दिख रही है अगर वो साइज में बड़ी होती जा रही है तब आपको डरने की जरूरत है, है ना। चैन से सोना है तो जाग जाओ। चलिए आ जाओ। घावों से लगातार रक्तस्राव होना, मतलब अगर आपको कहीं चोट लग गई तो नॉर्मली आपने देखा है ब्लड जो है वो क्लॉट हो जाता है, यानी कि रुक जाता है, लेकिन इनमें क्या होता है, घाव से जनरली ब्लड रुकता नहीं है, मतलब बॉडी के अंदर इंटरनली भी जो आपको नुकसान हो रहे हैं कैंसर की वजह से, ट्यूमर सेल्स जो हैं वो जो है वो क्या कर रही हैं, फैल फैल के दूसरी कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा रही है, और कोई घाव हो गया है, कुछ हो गया तो उससे भी ब्लड निकल रहा है, और वो ब्लड कैसे निकलेगा भाई, वो यूरिन के थ्रू निकलेगा, आपकी जो स्टूल है यानी कि आप जो पॉटी करते हैं उसके थ्रू निकलेगा, इस तरह से नाक वगैरह में से निकलने लग जाता है। मूवीज तो आप देखते ही, खैर आधी तो वही डरा देती है। पाचन शक्ति में कमी आती है, खाना वाना आपको भाएगा नहीं, ठीक है, पाचन शक्ति आपकी वीक हो जाएगी, खाओगे तो डाइजेस्ट नहीं होगा, पेट खराब रहेगा, है ना, वॉमिटिंग होगी। सबसे लंबे लंबे समय तक घावों का नहीं भरना, ये भी कैंसर का एक रीजन है। ऐसा डायबिटीज में भी होता है, डायबिटीज में भी बोलते हैं कि डायबिटीज वालों की जो घाव भरने की क्षमता है वो कम हो जाती है, मतलब आपको चोट लग गई है तो नॉर्मल जैसे दो चार दिनों में कोई भी चीज़ है वो थोड़ी सुधरने लग जाती है, सही होने लग जाती है, उस पर स्किन आने लग जाती है। लेकिन कैंसर में ऐसा नहीं होता, आपका घाव जो है वो भरता नहीं, और डायबिटीज़ में तो और बढ़ता जाता है, है ना। कहीं में ऐसा होता है कि जहाँ वो घाव हुआ है उस चीज़ को अलग करना होता है, पैर या हाथ में कहीं घाव हो गया है तो, तो ये भी कैंसर और डायबिटीज़ के नुकसान है। आवाज़ का भारी होना, आवाज़ जो है वो धीरे धीरे चेंज हो जाएगी, आदमियों जैसी हो जाएगी। खांसी का लगातार होना, गले में दर्द होना, अगर आपने किसी कैंसर पेशेंट को देखा है तो आपने ये सब चीज़ें उसमें नोटिस की होगी। शरीर के भार में लगातार कमी आना, वेट जो है वो क्या हो जाएगा कम, क्योंकि मैंने कहा कोशिकाएं भूखी मर रही है, ऊपर से आपको खाना भी डाइजेस्ट नहीं हो रहा, तो कोशिकाओं को कुछ मिल नहीं रहा, तो वेट जो है वो आपका कम हो जाएगा। लेडीज है उनका मेंस्ट्रुअल साइकिल या तो रुक जाता है या अनकंट्रोल्ड हो जाता है, मतलब उसका कोई है नहीं, आज आया है फिर छः महीने बाद आ सकता है, दो महीने बाद भी आ सकता है, न भी आए, और जो ब्लड लॉस है वो भी क्या हो जाएगा, धीरे धीरे कम हो जाएगा, मासिक धर्म वाला। प्राकृतिक छिद्रों, मैंने वही कहा कि यूरिन के थ्रू या नाक में से या कान में से, जहाँ पे भी आपके छिद्र हैं, पोर्स हैं, वहाँ से रुधिर की हानि होने लगती है, है ना, पॉटी के साथ फ्रेश होने जाएंगे। तिल में परिवर्तन होना, कि तिल होना तो नॉर्मल बात है, लेकिन अगर आपका तिल जो है या मस्सा जो है वो परिवर्तित हो रहा है, बढ़ रहा है, तो फिर आपको टेस्ट करवाना चाहिए।
अवर्णित यानी कि अनएक्सप्लेन्ड कम ज्वर का बना रहना, मतलब फीवर बना रहता है, आज फीवर है फिर शाम को फिर फीवर हो जाएगा, फिर एक दो दिन नहीं रहेगा, फिर फीवर आ जाएगा, लेकिन आपको पता भी नहीं है कि इस फीवर का रीज़न क्या है। मतलब आप नॉर्मल डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो चेक वेक करेगा थोड़ा ऊपर से कि अच्छा आपको तो सर्दी भी नहीं है, खांसी भी नहीं है, फिर फीवर आने का क्या रीज़न है, ठीक है। तो कई बार आपने देखा होगा कैंसर डायग्नोज होने में भी बहुत टाइम लग जाता है, क्योंकि इसके लक्षण ऐसे हैं जो नॉर्मल भी होते हैं हमारे साथ, अगर हम ध्यान नहीं देते तो। और कहीं में तो तीसरी या चौथी स्टेज पे पता चलता है कि कैंसर है, जब उसका कोई इलाज भी नहीं हो सकता, ठीक है। कैंसर का अभिज्ञान एवं निदान, मतलब कैसे पता चले कैंसर है या हम इसको डायग्नोज कैसे करें। जब शरीर के किसी भाग में कैंसर का संदेह होता है तो उस भाग से छोटा सा टुकड़ा लेकर उसका काट काट कर, काट काट कर मतलब कि मान लो ये आपको इस पे शक है, शक की बिनाहों पे आपने इसका छोटा सा टुकड़ा कट कर लिया इस सेल का, और इस सेल का काट काट कर, मतलब ए, एक तरह से, क्योंकि हिंदी में लिखा है डिसेक्शन बोलना चाह रहा है ये, कि यहाँ से कट करके आप इसका क्या कर लो, डिसेक्शन कर लो, मतलब कि इसको माइक्रोस्कोप के अंदर हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। काट काट कर अतिरंजित, अतिरंजित का मतलब इसको पिगमेंटेड करना है आपको, ठीक है। अलग अलग प्रकार के जो भी पिगमेंट होते हैं, जिससे जैसे सेफ्रेनिन है, जनरली सेफ्रेनिन हम प्लांट के लिए यूज़ करते हैं, मिथायोनिन है, मेथिलीन ब्लू है, इसको हम यूज़ करते हैं, और भी आते हैं। कर जांच की जाती है कि कैंसर है या नहीं, ठीक है, क्योंकि नॉर्मल सेल्स तो नॉर्मल जैसे इसको भी फिल्टर देना पड़ेगा फोटो अच्छा लाने के लिए। फिर है हिस्टोपैथोलॉजिकल। हिस्टो का मतलब ही होता है टिश्यू, मतलब उससे रिलेटेड कोई काम है, हिंदी में इसको बोल रहे हैं ऊतक विकृति। आंतरिक अंगों में कैंसर का पता लगाने के लिए रेडियोग्राफी, जिसको हम एक्सरे वगैरह कहते हैं, सोनोग्राफी है, ठीक है, एक्सरे किरणों द्वारा, कंप्यूटेड टोमोग्राफी जिसको हम सिटी स्कैन भी बोलते हैं, ठीक, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग जिसको एमआरआई भी बोलते हैं, आदि तकनीकों का उपयोग किया जाता है। क्या करना है इसमें भी वही करना है। एक तो नॉर्मल कि वहां से कोई टुकड़ा ले लो, आप उसको स्टडी के लिए भेज देते हैं, जैसे बायोप्सी के लिए भेजा है ऐसे बोलते हैं, बायोप्सी करानी होती है। ऐसा नहीं कि कोई चीज़ बढ़ ही रही है तो उसमें कैंसर ही है, उसका छोटा सा पार्ट कर, कट करके वहाँ पे भेजा जाता है लैब में, वहाँ पे पूरा उसका स्टडी की जाती है, उसको भी ऐसे कल्चर किया जाता है, मतलब उसको पोषक तत्व देखकर देखा जाता है कि वो कितना वृद्धि कर रहा है। अगर वो अनियंत्रित वृद्धि कर रहा है मतलब वो ट्यूमर सेल्स है, लेकिन वो नॉर्मल, जैसे कि मैंने कहा एक वृद्धि के बाद रुक जाता है, जैसे कि नॉर्मल सेल रुक जाती है तो फिर वो ट्यूमर सेल्स नहीं है, ऐसा देख सकते हैं। उसके अलावा आप उसी टिश्यू का रेडियोग्राफी करके, मतलब सोनोग्राफी है, सिटी स्कैन है, एमआरआई है, एक्सरे है, इन सब के माध्यम से भी क्या कर सकते हैं, डायग्नोज कर सकते हैं। कैसे, ये मैं आपको बताती हूँ। ये देखो, ये सबने देखी है, टीवी में तो देखी है, ये वही एमआरआई मशीन है, है ना। इसमें आदमी को सुला देते हैं, लेटा देते हैं, <laughs> सुला देते हैं मतलब नींद में नहीं सुला देते, ठीक है, लेटा देते हैं यहाँ पे इस बेंच पे, और फिर ये मशीन अंदर चली जाती है। ये उस पर्टिकुलर जो भी अंदर गया है आदमी, उसको क्या करती है, पूरा स्कैन कर लेती है, पूरी बॉडी को स्कैन कर देती है, मतलब पूरी बॉडी का हर एक पार्ट, क्योंकि हमें नहीं पता है ना कि वो ट्यूमर सेल्स कहाँ कहाँ पे गई है। आपको एक जगह दिख रही है, बाकी जगहों पे भी घूमा है, क्योंकि वो है ही डेंजरस, उसको घूमने का शौक है। अब इसको एमआरआई मतलब मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग कहते हैं, इमेजिंग कहते हैं, क्योंकि क्या है, मैग्नेटिक रेज मतलब इसमें चुंबकीय किरणों के द्वारा स्कैनिंग की जाती है। ये सबसे सेफ है वैसे, ठीक है। जो हम कह रहे हैं कि एक्सरे जो है वो कैंसर को फैलाता है, तो इसीलिए हमें ज़्यादा एक्सरे नहीं कराना चाहते, तो उस मुकाबले एमआरआई सबसे बेस्ट होती है, सेफेस्ट होती है, क्योंकि इसमें एक्सरे, क्योंकि कैंसर ऑलरेडी है, उसको फिर आप एक्सरे किरणों में और भेज रहे हो, है ना, ये गलत हो जाएगा। अब क्या होता है, एक्सरे तो सबने देखा, ये एक्सरे दिख ही रहे हैं आपको, ये भी दिख रहा है, ये जो है ये एमआरआई है और ये है सिटी स्कैन। जनरली आपने देखा होगा सिटी स्कैन ब्रेन का या किसी बॉडी पार्ट का कराने के लिए क्या होता है, जनरली हड्डियों वाली चीज़ों में हमें देखना होता है तो हम सिटी स्कैन को प्रेफर करते हैं, ठीक है। ये एमआरआई है, ठीक है। एमआरआई में आप देखो ये किसका एमआरआई है, ये लंग विंडो है, मतलब आपके लंग्स है। अब उसको कैसे लिया है, ये लंग्स ऐसे हैं, ऐसे होते हैं लंग्स आपके ऐसे सामने, इसको ऐसे ये कट करके आपको दिखाया गया है, ठीक। अब आप नहीं तो आप बोलोगे मैम लंग्स तो ऐसे होते हैं, ये ऐसे होते हैं लंग्स, तो ये कैसे लंग्स हैं, तो ये ऐसे लंग्स हैं कि इनको हमने यहाँ से कट करके आपको ऐसे दिखा रहे हैं, ये लंग्स को यहाँ से कट करके ऐसे दिखा रहे हैं सामने से। ये दो लंग्स की वो कैविटी है, है ना, लंग कैविटी। इसमें आप देख रहे हो ये बिल्कुल आपको साफ दिख रही है, प्रॉपर दिख रही है। इसमें आपको गड़बड़ दिख रही है, बीच में अलग सा ही कुछ उभरा हुआ दिख रहा है, यही वो क्या है, ट्यूमर है, मतलब ये लंग कैंसर का एक्सरे है, ठीक है। आ जाओ अभी आगे। अब आप बोलोगे कि सिटी स्कैन और एमआरआई में क्या डिफरेंस है, तो वो देख लो। सिटी स्कैन की फुल फॉर्म आपको बताई जो आपको याद भी रखनी है, कंप्यूटेड टोमोग्राफी कहते हैं इसमें। कुछ नहीं, दोनों स्कैन ही करते हैं, लेकिन एक आप सिटी स्कैन का स्कैनर देखो और एक एमआरआई का देखो, है ना, काफ़ी डिफरेंस है। ये थोड़ा सा ब्लर आपको दिख रहा होगा, फिनिशिंग इतनी नहीं है, ये आपको प्रॉपर दिख रहा होगा, तो क्वालिटी का फर्क है। और जनरली ऐसा भी कहा जाता है कि सिटी स्कैन जो है वो ब्रेन, हार्ट, है ना, और बोन्स जहाँ पे होती है ऐसी जगहों के लिए सिटी स्कैन कराना ज़्यादा बेटर होता है। और अगर पूरी बॉडी का कराना है आपको, है ना, सॉफ्ट टिश्यू का भी कराना है, तो फिर एमआरआई करा दिया। ये सब थ्री डी व्यूज प्रोवाइड करवाते हैं आपको।
मतलब आप अपनी बॉडी को चारों ओर से, जो डॉक्टर है आपकी बॉडी को चारों ओर से अच्छे से देख पाता है कि इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, हर जैसे फोटो खिंचवाते हैं ना हर पोज से, वैसे। रक्त की जांच और कैसे हमें पता चलता है भाई कि हमें कैंसर है? अधिश्वेत रक्ता यानी कि ल्यूकेमिया की जांच के लिए रक्त के नमूने को रक्त कणिकाओं की गणना कर मालूम किया जाता है कि रक्त कैंसर यानी कि ल्यूकेमिया है या नहीं। देखो कैंसर भी बहुत टाइप का होता है, सार्कोनेमा, ठीक है, ल्यूकेमिया और अलग-अलग टाइप के कैंसर होते हैं, क्योंकि हमारे इसमें टाइप ऑफ कैंसर नहीं है, लेकिन ल्यूकेमिया को जनरली हम बोलते हैं कि ब्लड कैंसर होता है, ठीक है। कुछ सिर्फ एपिथेलियम पर होते हैं, एपिथेलियम सेल्स पता है ना, जनरली जो हमारी बॉडी की कवरिंग में होती है, जैसे स्किन पे होती है एपिथेलियम सेल्स, है ना, गाल के अंदर जो थिन लेयर है वो क्या है, एपिथेलियल सेल्स है। तो इनमें जो कैंसर होता है, है ना, उसको कार्सोनेमा बोलते हैं, सार्कोनोमा, यानी कि ये अलग-अलग टाइप के कैंसर है जो हमें पढ़नी नहीं है। ल्यूकेमिया ब्लड के अंदर होता है, ठीक है, बोन के अंदर कैंसर होता है उसको अलग कैंसर बोलते हैं। तो डिफरेंट टाइप के कैंसर है जो हमें नहीं पढ़ने। हम ये देखना चाह रहे हैं अभी कि भाई अगर रक्त की जांच कब करेंगे, तो रक्त की जांच ल्यूकेमिया वाले कैंसर में अगर हम जांच करेंगे तो हमें पकड़ में आ जाता है। इसमें क्या रक्त कणिका होगा, मतलब आरबीसी, डब्ल्यूबीसी सबकी गणना की जाती है और फिर पता करा जाता है कि नॉर्मल ब्लड से उनकी काउंटिंग कितनी डिफरेंट है। प्रतिरक्षियों का उपयोग कर कैंसर का पता लगाया जा सकता है। प्रतिरक्षी मतलब एंटीबॉडी। ये क्या है, अभी हम पढ़ के आए हैं कि हर सेल में एक स्पेशल टाइप का क्या होता है, प्रोटीन होता है, जिसको हम बोलते हैं M H C, major histocompatibility one वाला है ना, टू भी होता है, ये वन। ये नॉर्मल सेल की बात है। लेकिन जो कैंसर सेल्स होती हैं उनमें भी एक प्रकार का एंटीजन होता है। इसको थोड़ा मैं स्पेशल बनाऊंगी, छोगे निकालूंगी इसकी मैं। ये एमएचसी नहीं है, ये कैंसर वाले एंटीजन है। अब क्योंकि सेल के ऊपर जो प्रोटीन है उसको हम एंटीजन बोलते हैं, उसको भी तो एंटीजन ही बोल रहे हैं, ये भी एंटीजन है। अब क्योंकि आपको पता है कि हमारी कोशिकाएं हमारी सेल्स को इस एमएचसी की वजह से पहचानती है, एंटीजन की वजह से पहचानती है, लेकिन जब हमारे बॉडी में कैंसर है तो हमारे एंटीजन डिफरेंट है इस एमएचसी से। अब एंटीजन डिफरेंट है तो क्या आपका इम्यून सिस्टम भले ही वीक हो गया हो लेकिन काम तो थोड़ा बहुत कर रहा है, मतलब इस एंटीजन का एंटीबॉडी बना रहा होगा।
राइट। अगर आप अपने ब्लड में एंटीबॉडी देखें, मतलब एंटीबॉडी की स्टडी करें, तो आपको पता चल सकता है कि ये इस टाइप के एंटीबॉडीज जो हैं वो किसके हैं, कैंसर के हैं। तो एंटीबॉडी का उपयोग करके भी क्या किया जा सकता है, कैंसर को डायग्नोज किया जाता है, क्योंकि कैंसर वाले एंटीबॉडी डिफरेंट होंगे। आपको पता है antibody dependent on the antigen कि किस टाइप का एंटीजन है और किस टाइप का, उसके हिसाब से ही क्या बनेगा, एंटीबॉडी बनेगा। तो हमारी स्टडी जो हमने की हुई है, साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, तो हमें पता है कि कैंसर के एंटीजन कैसे होते हैं और एंटीबॉडी कैसे होते हैं। तो हम उसको देख के एंटीबॉडी को स्टडी करके भी ये बता सकते हैं कि ये कैंसर के एंटीबॉडीज हैं। और एंटीबॉडी कब बनेंगे, जब वहां पे कोई एंटीजन होगा, इसका मतलब कैंसर है। कुछ जीन विशेष प्रकार के कैंसर जनों के प्रति सुग्राही होते हैं, अतः उन जीनों की पहचान कर उन व्यक्तियों को उस कैंसर जन से बचने की सलाह दी जाती है, है ना। सेल को स्टडी किया, आपको पता चला, वही मैंने कहा म्यूटेशन की बात जो मैंने की कि आपकी सेल में कुछ ऐसे जीन्स हैं जिनमें म्यूटेशन हो गया है और अब वो कैंसर उत्पन्न कर सकते हैं या फ्यूचर में कर सकते हैं या कर रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, उन जीन्स को ही चेंज कर सकते हैं। ये कब हो सकता है, जब आपको प्रीवियस लेवल पर पता चल जाए, है ना। थर्ड फोर्थ स्टेज पे कैंसर पता चलेगा तो कुछ नहीं कर सकते। ये जो इलाज हम देखेंगे वो भी उसी हिसाब से है। तो आप क्या कर सकते हैं भाई, सलाह दी जाती है कि उस जीन को आप क्या कर लो, चेंज करवा दो। पर वो ऐसा नहीं कि आप हॉस्पिटल में गए जीन चेंज हो गया, ये बहुत हाई टेक्निक है और इंडिया में तो अवेलेबल भी नहीं होगी, आपको फॉरेन जाना पड़ेगा। ठीक, कैंसर के उपचार, क्या उपचार है कैंसर के? कैंसर के वैसे हम बोलते हैं कि कैंसर ला इलाज है, लेकिन फिर भी हमारे पास कुछ हैं उपचार। मतलब वो बोलते तीन, जो डूबते को तिनका काफ़ी है, तो वो तिनके हैं हमारे पास जिससे हम उस डूबते हुए इंसान को बचा सकते हैं। कई बार सक्सेसफुल होते भी हैं और कई बार सक्सेसफुल नहीं भी होते, और ये डिपेंड करेगा कि आपका कैंसर कौन से लेवल का है। प्रीवियस लेवल का है तो आप अच्छे से अच्छे हो जाएंगे, है ना, जल्दी अच्छे हो जाएंगे। और अगर आप लेट हो चुके हैं तो फिर आप अपनी ज़िंदगी की गाड़ी को नहीं बचा पाएंगे। ठीक है, कैंसर का उपचार, इसीलिए अवेयर रहना चाहिए हर चीज़ से, और इसीलिए आपको पढ़ाया भी जाता है, इतना ज्ञान बांटा जा रहा है। यदि कैंसर की पहचान प्रारंभिक अवस्था में कर ली जाए तो इसका सफल इलाज किया जा सकता है। इसके लिए निम्न उपचार तकनीक काम में ली जाती है। ठीक, विकिरण उपचार जिसको हम बोलते हैं रेडिएशन थेरेपी, इसमें आयनीकारी यानी कि वही जो अल्फा गामा है ना, केमी जितनी भी रेडिएशन है उनका उपयोग किया जाता है। विकिरण द्वारा कैंसर का उपचार करते हैं जिससे कैंसर युक्त कोशिकाएं मृत हो जाती है। जैसे कि मान लो यहाँ पे कैंसर था, आपने ये बढ़ रहा था, आप डॉक्टर के पास गए कि मैं, डॉक्टर साहब मेरी ये जो गांठ है वो निरंतर बढ़ती जा रही है। डॉक्टर ने उसकी बायोप्सी, जैसे भी जो भी चेकअप किया, बायोप्सी किया, हिस्टोपैथोलॉजी की, जो भी किया, उसको पता चल गया कि आपको कैंसर है या ये कोशिकाएं बढ़ रही हैं तो कैंसर हो सकती है। तो वो क्या आपको एडवाइस देगा कि आप इसको आयनकारी यानी कि जो रेडियो एक्टिव थेरेपी है उसके द्वारा हटा सकते हैं। क्या करेगा वो? कुछ नहीं, एक्सरे, नॉर्मल मैं एक एक्सरे की ही बात कर लेती हूँ कि एक्सरे किरणों के द्वारा इसको यहाँ से डैमेज कर देगा, यहीं के यहीं इसको खत्म कर देगा, सफाया। लेकिन ये रिस्की भी है, जैसे कि मैंने कहा कि मान लो एक्सरे ने इसको पूरा साफ भी कर दिया, लेकिन थोड़े बहुत भी कुछ इसका बच गया तो वो वापस से आपको क्या फैला सकता है, कैंसर फैला। आपने सुना होगा कहीं कि जनरली लोग जो कहते हैं कि भाई उनको शक है कि वो जो गिठान है वो कैंसर की है, तो वो ऑपरेशन करने के लिए कह रहे हैं या सर्जरी करने के लिए कह रहे हैं। वो यही सर्जरी है, वो वहाँ से उस गांठ को जो बन रही है उसको निकाल देते हैं, ठीक है, ताकि वो आगे फैले नहीं और दूसरी बॉडी में फैलाए नहीं। लेकिन वो पहले से ही फैला चुकी है, मतलब कुछ दे चुकी है पहले से ही बॉडी के ब्लड में, तो फिर ये ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं होता। और ये कब पता चलेगा, ये पूरा आपको स्टडी करने के बाद पता चलेगा। आप एमआरआई कराओगे, सिटी स्कैन कराओगे, पूरी स्टडी करोगे, तब आपको पता चलेगा कि किसी और बॉडी पार्ट में ये सेल पहुंची है या नहीं। और इसीलिए कैंसर का डायग्नोसिस कई बार तीसरी चौथी स्टेज पे होता है, है ना, प्रॉपरली अगर हमें गाइड नहीं किया गया हो तो। इससे क्या होगा, कोशिकाएं मृत हो जाएंगी ये वाली, और फिर ये आगे नहीं फैलाएंगे। जैसे एक्सरे है, मैंने नाम लिया, कोबाल्ट 60 विकिरण, इसका भी उपयोग किया जाता है। यह त्वचा, मुंह, गले के कैंसर में उपयोगी है। और कैंसर की फोटोग्राफ तो आपने वो मूवीज के पहले आने वाले एड में जरूर देखी होगी, है ना, कि मेरे दो बच्चे और एक अच्छा पति था, लेकिन मुझे कैंसर हो गया, और वो कैसी भयानक सी फोटो बताते हैं, वो देखी होगी आपने, मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस हद तक जो है वो कैंसर फैला होता है। दूसरा हमारे पास है हार्मोनल, जिसको हम कहते हैं उपचार कर सकते हैं, मतलब आपको क्या दिए जाते हैं, हार्मोन्स दिए जाते हैं। इसमें वे हार्मोन जो कैंसर उत्पन्न करते हैं उनके विपरीत कार्य करने वाले हार्मोन से इनका उपचार किया जाता है। जैसे अभी मैंने बताया कि भाई टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन बॉडी में बढ़ रहा है जिसकी वजह से आपको कैंसर हो रहा है, तो आप उन टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन को कम करने वाले यानी एंटी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन या एंटी एंड्रोजन हार्मोन्स क्या मेडिसिन के थ्रू दोगे या हार्मोन दोगे लिक्विड फॉर्म में, तो ये भी किया जा सकता है। रीजन पे डिपेंड करता है किस रीजन से हो रहा है। सर्जरी, जो कि मैं अभी बात कर ही रही थी, सर्जरी या शल्य चिकित्सा द्वारा इसमें शारीरिक अंग का ऑपरेशन कर ट्यूमर को निकाल दिया जाता है। उसमें तो एक्सरे से खत्म कर देते हैं, नाश ही कर देते हैं उसका, यहाँ पे निकाल लेते हैं, उस गिठान को निकाल लेते हैं।
रासायनिक उपचार यानी कि कीमोथेरेपी, जो आपने बहुत फेमस है और सुना होगा कि कीमोथेरेपी दी जाती है, इसमें मरकैप्टोप्यूरिन, सिक्स अमीनो अमीनोप्टेरिन, विनक्रिस्टीन, विनब्लेस्टिन आदि जो है औषधियों का उपचार किया जा सकता है, औषधि का उपयोग करके उपचार किया जा सकता है। इसमें कुछ नहीं, साइकिल्स चलते हैं। अगर आपके आसपास कोई कैंसर पेशेंट हो और आपने सुना हो कि वो कीमोथेरेपी के लिए जाता है, जनरली अहमदाबाद बोलते हैं, काफ़ी लोग जाते हैं ना अहमदाबाद में कैंसर का बहुत ऐसे बोलते हैं कि अच्छा इलाज होता है, तो उसको कीमोथेरेपी के लिए जाना पड़ता है। ये एक साथ नहीं दिया जाता, ये क्या होता है, केमिकल्स दिए जाते हैं बॉडी में और हर एक साइकिल चलता है, मतलब हर दूसरे तीसरे महीने में उसको बुलाया जाता है, फिर ये कीमोथेरेपी दी जाती है। कुछ साइकिल्स, नंबर ऑफ साइकिल्स डिपेंड करता है कैंसर किस लेवल पे है, ये काफ़ी चीज़ें डिपेंड करती है। और कीमोथेरेपी भी वही इनिशियल स्टेज पर ही आप दे सकते हैं, है ना। वही अगर लास्ट स्टेज पे है तो वही वो कोई है ही कि नहीं मेरे को तो लास्ट स्टेज पे, तो भी आप कीमोथेरेपी दे दो। और कीमोथेरेपी के बहुत साइड इफेक्ट भी हैं, हमारी बॉडी जो है वो उस कीमोथेरेपी को रेजिस्ट कर पाती है नहीं, सहन कर पाती नहीं, ये भी एक बड़ा मैटर है, है ना। कई लोगों का जो कैंसर पेशेंट होते हैं उनके बाल वाल झड़ना शुरू हो जाते हैं, बॉडी से हेयर चले जाते हैं, बॉडी वीक हो जाती है, क्योंकि उनकी बॉडी पहले ही कैंसर सेल ने वीक कर रखी है। उसके बाद आप उनको ये कीमोथेरेपी दे रहे हो तो वो सेल्स उसको रेजिस्ट नहीं कर पाती, ले नहीं पाती है, ठीक है। और कीमोथेरेपी के बाद भी आप रहेंगे नहीं रहेंगे उसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि मैंने कहा स्टेज पे डिपेंड करता है। कई लोग रह जाते हैं, कई लोग के पूरी बॉडी में अगर फैल जाता है तो उसके बाद कीमोथेरेपी भी काम नहीं आती। तो इसके बहुत सारे नुकसान भी है और खर्चीला भी है, एक्सपेंसिव है। कहीं आपने देखे हो जैसे युवराज सिंह को देखा है, उसको भी कैंसर था, बीच में बाल वाल चले गए थे, लेकिन उनका सही हो गया, क्योंकि हो सकता है कि उनका इनिशियल लेवल पे था, उन्होंने अच्छे से ट्रीटमेंट वगैरह कुछ नहीं रह पाते। हमारे भी एक दो रिलेटिव है जिन्होंने कीमोथेरेपी कराई, काफ़ी सालों तक कराई, इनिशियल स्टेज से ही कराना शुरू कर दिया था, उसके बाद भी वो नहीं रह पाए। तो डिपेंड करता है। और कैंसर कहीं भी हो सकता है, देखो मुंह का, गले का, लंग का, है ना, ब्रेस्ट कैंसर, यूट्रस कैंसर, बहुत टाइप के मैंने आपको कहा कैंसर आते हैं, बोन कैंसर भी होता है। चलिए, प्रायः कैंसर के इलाज के लिए शल्य चिकित्सा मतलब कि सर्जरी, विकिरण चिकित्सा जिसको हमने कहा रेडिएशन थेरेपी, और रसो चिकित्सा जिसको हमने कहा कीमोथेरेपी का सामूहिक रूप से उपयोग किया जाता है। सामूहिक रूप से मतलब ऐसा नहीं कि आप गए डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने कहा आपको ट्यूमर है, आपको कीमोथेरेपी देनी है। पहले डॉक्टर क्या ट्राई करेगा, शल्य चिकित्सा यानी सर्जरी ट्राई करेगा कि हम पहले आपका एमआरआई वगैरह कर लेते हैं, देख लेते हैं बॉडी के किसी पार्ट में फैला तो नहीं है।
वो देख लेते हैं। अगर इनिशियल लेवल पे होगा तो उसको सर्जरी के द्वारा सबसे पहला स्टेप तो यही लिया जाता है। फिर अगर दो चार छः महीने बाद आपको फिर लगता है कि नहीं, कहीं दूसरी जगह पे भी गिठान हो रही है, या आपका रेगुलर चेकअप होता रहता है उसके बाद भी, और उनको पता चलता है कि नहीं ये जो है सर्जरी से सही नहीं हुई है, ये ऑलरेडी कहीं जा चुकी थी और वहाँ पे भी अब क्या कर रही है, ट्यूमर फैला रही है, तो फिर रेडिएशन काम में लेते हैं, ठीक है, और फिर नहीं तो फिर कीमोथेरेपी की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो ये सामूहिक रूप से चलता है, ऐसा नहीं है जाते ही आपको कीमोथेरेपी चालू कर दे, चलो कीमोथेरेपी करवाते हैं, डिपेंड करता है किस स्टेज का है, कैसा है कैंसर, और सबसे पहले तो यही ट्राई करते हैं अगर छोटे लेवल का है तो। जैविक अनुक्रिया उपचार, ये क्या है? प्रतिरक्षा तंत्र अबुर्द कोशिकाओं को पहचानने व उन्हें नष्ट करने में असमर्थ रहता है, अतः जैविक अनुक्रिया अनुक्रिया रूपांतरण यानी कि क्या अल्फा इंटरफेरोन द्वारा प्रतिरक्षा तंत्र को सक्रिय कर अबुर्द कोशिकाओं को नष्ट करने में सहायता की जाती है। अभी हम इम्यून सिस्टम पढ़ के आए, मैंने आपको बताया था कि हमारी जो मैक्रोफेजेस हैं वो इंटरफेरोन का सिक्रेशन करती है और सबको आगाह करती है, पंचायती करती है कि भाई जो है फॉरेन पार्टिकल आया है उससे लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो जाओ, खुद भी तैयार रहती है। हमारा जो कैंसर होने की वजह से हमारे प्रतिरक्षा तंत्र क्या हो रहा है, वीक होता जाता है। तो अब आप उस प्रतिरक्षा तंत्र को वीक हो रहा है उसको स्ट्रांग करने के लिए, मतलब वो सही से वापस काम करने लग जाए, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, बाहर से इंटरफेरोन प्रोवाइड करवा सकते हैं, जो कि सेल अब नहीं सिक्रीट कर रही है या कम मात्रा में कर रही है मैक्रोफेजेस। तो आप बाहर से इंटरफेरोन दो ताकि आपकी सेल जो है वो सही से इम्यूनिटी करे और कैंसर सेल्स को नष्ट कर दें, क्योंकि कैंसर सेल्स तो उनके लिए फॉरेन पार्टिकल ही है ना, उसका मैंने आपको बताया उनके सर पर अलग ही टाइप के क्या हैं, प्रोटीन है, जिसको हमारी इम्यून सिस्टम अब नहीं पहचान पा रहा है, या पहचान भी रहा है तो इतना स्ट्रांग लेवल पे काम नहीं कर पा रहा है कि उनको नष्ट कर पाए। तो हम बाहर से इंटरफेरोन प्रोवाइड कराते हैं जिससे कि हमारा प्रतिरक्षा तंत्र जो है वो अच्छे से काम करे और उन सेल्स को मार दे। ये भी एक उपचार आप कर सकते हैं। तो ये थे कैंसर के बारे में चर्चाएं और कहानियाँ, और कैंसर भी आज हमारा ख़त्म होता है। आई होप आपको काफ़ी कुछ समझ आया हो और आपकी कोई हेल्प हो पाई हो इसमें। तो मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।